ऐसा नहीं कि उन
बिल्कुल अमित, इस वक्त हम अपने दर्शकों को बता दें, रायबरेली से अब अपना राहुल ने नामांकन कर दिया है। rahul gandhi ने अपना पर्चा भर दिया है, rahul gandhi ने नामांकन किया है और हम आप जिस तरह से अपने दर्शकों को बता भी रहे थे, और ये देखिए तस्वीरें अब सामने आ रही है। इस वक्त हम देख पा रहे हैं sonia gandhi को, जो कि अब से पहले तक रायबरेली से सांसद हुआ करती थी, लेकिन इस सीट को छोड़ने के बाद rahul gandhi यहां से उम्मीदवार बनाए गए हैं। sonia gandhi मौजूद हैं और कुछ देर पहले की तस्वीर है, rahul gandhi ने अब अपना नामांकन भर दिया है। बताया जा रहा है कि rahul gandhi आज सुबह हमने एयरपोर्ट पे भी देखा था, sonia gandhi, प्रियंका गांधी और congress के जितने तमाम बड़े नेता थे वो सब पहुंचे हैं राहुल के नामांकन में। और अब एक एक करके मल्लिकार्जुन खड़गे को आप देख रहे हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष congress के हैं, आप sonia gandhi को आप देख सकते हैं, इसके अलावा प्रियंका गांधी वाड्रा को भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में, रॉबर्ट वाड्रा भी आपको दिखाई दे रहे हैं और कई सारे बड़े नेता हैं। rahul gandhi को आप देख पा रहे हैं जब वो नॉमिनेशन के लिए कलेक्ट्रेट परिसर पहुंचे थे, अंदर वो कमरे में दाखिल हुए। एक एक कर congress के जो तमाम बड़े नेता हैं, खास तौर पर उनके जीजा, उनकी बहन, उनकी मां, सभी को यहां पर मौजूद थे और अपना नॉमिनेशन फाइल किया है rahul gandhi ने। हालांकि rahul gandhi की सीट का ऐलान जैसे ही congress ने किया है तभी से बीजेपी हमलावर है, क्योंकि अमेठी से अब तक रायबरेली, अमेठी से सांसद रहे हैं rahul gandhi, रायबरेली से sonia gandhi रही है। लेकिन हम आपको बता दें कि जैसे ही sonia gandhi ने रायबरेली सीट छोड़ी, यहां से उम्मीदवारी rahul gandhi को मिल गई है। अब यह कहा जा रहा है कि rahul gandhi ने अमेठी सीट को छोड़ दिया है, वहां से वो लड़ने की हिम्मत नहीं कर रहे हैं, बीजेपी इस तरह के आरोप लगा रही है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जिस रायबरेली सीट की बात की जाए वो congress के लिए बेहद सुरक्षित है। खासतौर पर अब तक आने वाले दो हज़ार उन्नीस से पहले तक बताया जा रहा है कि जो रायबरेली है और अमेठी है वो congress के लिए सबसे मुफीद सीट मानी जाती थी, पुश्तैनी सीट मानी जाती थी। यहां पर जब भी गांधी परिवार का कोई व्यक्ति आ, कुछ अपवादों को छोड़ा जाए तो खड़ा हुआ और हमेशा से जीत हासिल की है। बाद में दो हज़ार उन्नीस में स्मृति ईरानी ने अमेठी से rahul gandhi को हराया, लेकिन एकमात्र ऐसी सीट थी रायबरेली की जिस पर sonia gandhi जीत कर आई और पूरे लोकसभा चुनाव में एक सीट उत्तर प्रदेश से congress को मिली थी। अब यहीं से rahul gandhi अपना नामांकन भर चुके हैं। नामांकन भरने के समय की तस्वीरें इस वक्त अब हमारे सामने आई है, जिसमें उनकी माता श्री sonia gandhi को आप देख रहे हैं, बहन है प्रियंका गांधी वाड्रा, उनके जीजा रॉबर्ट वाड्रा, मल्लिकार्जुन खड़गे जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं congress के, उनको आप देख रहे हैं। rahul gandhi ने अपना नामांकन कर दिया है, लेकिन आज सुबह से rahul gandhi जब से एयरपोर्ट पर उतरे हैं तब से प्रियंका गांधी को हमने सुना, उन्होंने बहुत सारी बातें की हैं, लेकिन rahul gandhi ने अब तक कुछ भी नहीं बोला है। बीजेपी हमलावर है, प्रियंका ने भी कहा है ये हमारी स्ट्रेटेजी है, congress ने भी कहा ये हमारी स्ट्रेटेजी है और इसी स्ट्रेटेजी के तहत रायबरेली से rahul gandhi को उम्मीदवार बनाया गया है।
एक तरह से कह लीजिए कि कांग्रेसी कार्यकर्ताओं में भी इसे लेकर जोश है, लेकिन उनका मानना था कि अगर अमेठी से उतारा जाता तो ये फाइट जो थी और दिलचस्प होती और एक तरह से संदेश देने की congress कोशिश करती और कार्यकर्ताओं में भी जबरदस्त उत्साह देखने को मिलता। लेकिन अब अमेठी से rahul gandhi नहीं है, लेकिन अब वो रायबरेली से खड़े हो रहे हैं। इसके भी दूरगामी परिणाम होंगे, congress का ऐसा कहना है। एक पूरी स्ट्रेटेजी बना दी गई है और उसी स्ट्रेटेजी के तहत काम किया जा रहा है congress की तरफ से। अब बीजेपी क्या कहती है, एनडीए क्या कहती है, उससे उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता है। उन्होंने rahul gandhi को यहां से उम्मीदवार बनाया है। हालांकि काफी मंथन का दौर चला, पिछले दो दिनों से कयास और अटकलें लगाई जा रही थी कि क्या प्रियंका या फिर राहुल में से कौन अमेठी से या कौन रायबरेली से खड़ा होगा, लेकिन आज सुबह सुबह ये पूरी तरह से क्लियर हो गया। आज नामांकन का अंतिम दिन है। rahul gandhi को इस वक्त हम तस्वीरों में आपको दिखा रहे हैं, कुछ देर पहले की तस्वीर जब वो नामांकन भरने के लिए कलेक्ट्रेट परिसर में पहुंचे थे। उनके साथ उनकी मां sonia gandhi, उनकी बहन प्रियंका गांधी, उनके जीजा रॉबर्ट वाड्रा, congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे मौजूद रहे और ये सभी इस दौरान जब rahul gandhi ने अपना नामांकन दाखिल किया वो वहां पर उपस्थित थे। राहुल के नामांकन में जो चेहरे हैं वो भी हम आपको दिखा रहे हैं और साथ ही साथ तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं। अब देखना होगा कि नामांकन के बाद क्या मीडिया से rahul gandhi बात करते हैं और इस बात में वो किसी तरह का जिक्र करते हैं कि आखिर किस तरह की रणनीति बनाई गई है, चुनाव में किस तरह से congress अब उत्तर प्रदेश को लेकर आगे बढ़ेगी और यहां से किस तरह के मैसेज देने की कोशिश अपने कार्यकर्ताओं को और congress पार्टी के जो नेता हैं जो लगातार कह रहे थे कि राहुल और प्रियंका को इन दोनों सीटों पर उतरना चाहिए, उसको लेकर देने की कोशिश करते हैं। नजर लगातार हमारी बनी हुई है, हम आपको दिखा रहे हैं इस वक्त अपने दर्शकों को, उसमें rahul gandhi, उनकी मां उस वक्त मौजूद है, उनकी बहन, उनके जीजा और congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे वहां पर मौजूद हैं। हालांकि congress कह रही है कि एक स्ट्रेटेजी congress ने बनाई है, भले विपक्ष सत्ता पक्ष कुछ भी कहता रहे, बीजेपी कितनी भी हमलावर क्यों ना रहे, एनडीए के बाकी जो दल के नेता हैं वो कुछ भी कहे, लेकिन हमें पता है कि हमें क्या करना है और उसी के अनुसार पूरी स्ट्रेटेजी को, रणनीति को ध्यान में रखते हुए rahul gandhi को रायबरेली से उतार दिया गया है। क्या अब ये हम माने कि नामांकन हो चुका है, rahul gandhi बाहर आ गए हैं या फिर आने वाले हैं? क्या सुगबुगाहट वहां पर?
नहीं नीलू, अभी नामांकन की प्रक्रिया चल रही है। मैं कैमरा मैन विपिन से कहूंगा कि थोड़ी हाइट लेकर दिखाएं। ये देखिए आप, ये आप सीधा सामने लिखा हुआ देख पा रही होंगी, न्यायालय कलेक्टर जिला मजिस्ट्रेट ऑफिस, इसी के भीतर इस वक्त rahul gandhi मौजूद है। नॉमिनेशन की प्रक्रिया अभी आगे बढ़ रही है, अभी नॉमिनेशन पूरा नहीं हुआ है।
जी।
वो तस्वीर सामने आई जब वो नॉमिनेशन कर रहे हैं, थोड़ी देर बाद वहां से बाहर निकलेंगे और उसके बाद वो मेन गेट से जब बाहर निकलेंगे वहां पर मीडिया सेंटर बनाया गया है। बहुत संभावना है कि वो मीडिया वालों से बातचीत करें, लेकिन अभी तक फिलहाल परिवार की किसी भी सदस्य ने कुछ भी नहीं कहा है। सुप्रिया श्रीनेत से हमने जरूर बातचीत की और उन्होंने कहा कि हमारी रणनीति का हिस्सा है, देखिए, चुनाव लड़ने के लिए तीन बातों की बहुत महत्वपूर्ण यहाँ पर स्थिति हो जाती है। एक तो चर्चा, पर्चा और खर्चा।
हम्म
उनका कहना है कि पर्चा भरने के लिए हम यहाँ पर आए हुए हैं। चर्चा इस बात को लेकर लेकर लगातार कई दिनों से चल रही थी कि राहुल कहां से चुनावी मैदान में उतरेंगे, हम लगातार सुर्खियों में बने हुए थे।
हाँ
अमेठी और रायबरेली को लेकर लगातार चर्चा चल रही थी और ऐसे में आज सुबह सुबह वो सस्पेंस खत्म हुआ।
जी
congress पार्टी पूरी ताकत के साथ रायबरेली के रण में उतरी है और ये सब कुछ रणनीति का हिस्सा है।
हाँ।
और साथ ही साथ उनका यह भी कहना है कि अगर किसी को लग रहा है कि किशोरी लाल को अमेठी से उतार देने का मतलब यह है कि congress पार्टी ने वहां पर स्मृति ईरानी को वॉकओवर दे दिया है, तो ये उसकी गलतफहमी है। congress पार्टी वहां पर पूरी मजबूती के साथ लड़ रही है, बल्कि उनका तो यह भी कहना है कि पूरे देश में हम पूरी मजबूती के साथ लड़ रहे हैं और ये चुनाव संविधान को और देश को बचाने का चुनाव है, इस बार परिवर्तन होगा, इस बात का उनको पूरा भरोसा है। लेकिन फिलहाल देखना और सुनना बहुत दिलचस्प होगा नीलू की जब rahul gandhi nomination के बाद निकलते हैं तब उनकी तरफ से क्या बात कही जाती है, साथ ही साथ क्या sonia gandhi यहां पर कोई बातचीत करती है, प्रियंका गांधी जो कि यहां पर राहुल के लिए पूरे कैंपेन को आगे बढ़ाएंगे, उनका कहना है कि आ, मैं यहां पर चुनाव लड़वाने के लिए मौजूद हूं, सब कुछ कोऑर्डिनेट करने के लिए मौजूद हूं, तो कैसे पूरे चुनाव को कोऑर्डिनेट करेंगी ये देखना और सुनना भी बहुत दिलचस्प हो जाएगा। हम सभी को इंतजार है, सभी मीडिया कर्मियों को इस बात का इंतजार है कि जब वो बाहर निकलेंगे तब किस तरीके से अपनी बात को रखते हैं। और बीजेपी की तरफ से जो अटैक किया जा रहा है, खासतौर से प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि जो लोग ये कहते थे कि डरने की जरूरत नहीं है वो डर कर भाग गए हैं, तो देखना होगा कि इस पर क्या काउंटर सामने आता है। और ये जिस रणनीति की बात कही जा रही है, अगर आप तस्वीरों में देख पा रही होंगी तो प्रियंका अभी भी आपको नजर आ रही है। नीलू, विपिन आप जूम करके दिखाइए, देखिए आप अभी प्रियंका और शायद किसी बात को लेकर वो हंस भी रही है, मुस्कुरा रही है किसी से बातचीत करते हुए। ये देखिए सामने जो शख्स आपको बैग लेकर दिखाई पड़ रहा है उसके ठीक सामने प्रियंका गांधी मौजूद है। ये देखिए विपिन, आप दिखा रहे हो तस्वीरें, सोनिया प्रियंका गांधी आपको नजर आ रही होंगी नीलू, वो आ, कलेक्ट्रेट ऑफिस के बाहर ही उस बेंच पर बैठी हुई हैं। rahul gandhi इस वक्त अंदर हैं जहां पर नामांकन की प्रक्रिया आगे बढ़ रही है। लेकिन बहुत खास होगा कि किस तरीके से नॉमिनेशन के बाद उनकी तरफ से बातें कही जाती हैं। और जैसा मैं देख पा रहा हूं कि प्रियंका के बगल में अशोक गहलोत मौजूद हैं, राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री, जिससे इस वक्त उनकी बातचीत चल रही है। तो मल्लिकार्जुन खड़गे, sonia gandhi, प्रियंका गांधी, रॉबर्ट वाड्रा, अशोक गहलोत, rahul gandhi के नॉमिनेशन में सभी बड़े चेहरे पहुंचे हुए हैं। बहुत खास ये मौका है, खास मौका इस मायने में कि उत्तर प्रदेश में congress पार्टी अपनी मजबूती को दिखाना चाहती है। समाजवादी पार्टी के साथ उसका गठबंधन यहां पर हुआ है, congress पार्टी ये दर्शाना।